Hey Plantaholics, welcome back to my channel. Hope you all doing well. Friends, this video is all about top 15 heavy flowering plants for October garden. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के पूरे वीडियो में आपको बहुत ही खूबसूरत प्रोफ्यूज़ ब्लूमर्स देखने को मिलेंगे, स्पेशली October garden के लिए, तो इसलिए आप लोग प्लीज़ एंड तक बने रहिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो आप प्लांट देख रहे हो ये है alamanda का। और फ्रेंड्स आप देख सकते हो आज मेरा कितने खूबसूरत से फ्लावर्स इसमें खिल रहे हैं। ये देखिए इकट्ठे चार पांच फ्लावर्स खिल गए हैं, तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत ये प्लांट देखने में लग रहा है। ऑल्दो ये वाइन है और मैं भी इसको वाइन ही का लुक अभी दे रही हूँ। और आप देखिए नीचे में कितने सारे फ्लावर्स खिले हुए हैं। इसके साथ साथ आपको इसमें कुछ अदर शेड भी मिल जाएंगे, जैसे कि आपको इस कलर का भी alamanda का प्लांट मिल जाएगा जो कि एक सेमी वाइन होती है। बहुत ही खूबसूरत ये प्लांट देखने में लगता है और October में ये बहुत अच्छे से ब्लूमिंग करता है। तो इस प्लांट को अगर आपके पास नहीं है फ्रेंड्स तो आप इसकी कटिंग को भी लगा सकते हो। इस समय बारिश भी हो रही है रुक रुक के, तो आपकी जो कटिंग होगी वो लग जाएगी। और अगर आपको ये प्लांट मिल जाता है आसपास की नर्सरी पे तो इसको आप एज अ प्लांट के तौर पे भी बाय करके लगा सकते हो। बहुत ही खूबसूरत आपका garden देखने में मिलेगा। इसका जो कलर कॉम्बिनेशन है इस पर्टिकुलर जो सेमी वाइन का बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत सा देखने में लगता है। इसका फ्लावर का आप साइज़ देखिए, काफ़ी बड़े बड़े से फ्लावर्स खिलते हैं। तो अगर आपको ऐसे flowering plants पसंद है जिनके फ्लावर्स का साइज़ काफ़ी बड़ा सा हो तो आप alamanda को ज़रूर इंक्लूड करिए। और October में ये बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है और इसमें आपको एक कलर ये भी मिल जाएगा। तो जैसा भी कलर आपको पसंद हो, अगर आपको ऐसा ऑफ वाइट कलर पसंद है तो आप ऑफ वाइट कलर का भी प्लांट लगा सकते हो। और फ्लावर्स की अगर मैं बात करूँ तो इसमें गुच्छों में फ्लावरिंग होती है, तो आपका पूरा garden जो होगा वो बहुत ज़्यादा देखने में खूबसूरत सा लगेगा। तो इस प्लांट को आप ज़रूर इंक्लूड करिए अपने October garden में, आपका पूरा garden जो होगा बहुत सारे फूलों से लदा रहेगा। नेक्स्ट जो आप प्लांट देख रहे हो ये है कपिहा का। इसके जो फ्लावर्स होते हैं बहुत ही क्यूट से, बहुत ही छोटे छोटे से फ्लावर्स लगते हैं, हैं इसके प्लांट में। अगर आपको ऐसे अन अनयूजुअल flowering plants पसंद है तो इस प्लांट को मैं हाईली रिकमेंड करूँगी, क्योंकि बहुत ही छोटे से फ्लावर्स होते हैं और कभी मतलब बहुत ज़्यादा अनकॉमन प्लांट है। आपको हर प्लांट्स में इतने छोटे छोटे से तो फ्लावर्स देखने को नहीं मिलते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको ऐसे टाइनी फ्लावर्स पसंद है तो इस प्लांट को आप ज़रूर लगाइए। आप देखिए ऐसे एजेस पे इसमें फ्लावरिंग इस समय हो रही है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत ये प्लांट देखने में लगता है। इसमें आपको अदर कलर्स भी मिल जाएंगे, इसमें आपको वाइट भी मिल जाएगा, इसके साथ साथ लेवेंडर कलर मिल जाएगा और ये आप जो देख रहे हो ये है पर्पल कलर। तो तीन कलर्स में ये आता है। बहुत ज़्यादा खूबसूरत आपका garden देखने में लगेगा, क्योंकि ये हमिंग बर्ड्स और पॉलिनेटर्स को अट्रैक्ट करता है। तो आपके पूरा garden का जो माहौल होगा वो बहुत ही ज़्यादा नेचुरल सा लगेगा, बहुत ही खूबसूरत सा देखने में लगेगा। इसके बाद नेक्स्ट जो आप प्लांट देख रहे हो ये है इंग्लिश रोज़ का। इंग्लिश roses भी में भी आप फ्लावरिंग बहुत अच्छे से हो रही है, तो October garden में आप इसे ज़रूर लगाइए। अब इनके जो फ्लावर का साइज़ है वो भी थोड़ा सा बढ़ने लगा है। ये जो आप मेरा प्लांट की वैरायटी देख रहे हो रोज़ की स्पेशली, ये मीडियम साइज़ में ही खिलता है। तो पहले तो गर्मियों में बहुत ही ज़्यादा छोटे छोटे से फ्लावर्स खिल रहे थे, अब इसके जो फ्लावर का साइज़ है वो थोड़ा सा बढ़ सा गया और काफ़ी ज़्यादा हेल्दी से रोज़ के सारे ही प्लांट्स देखने में लग रहे हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये अदर है, पिंक कलर वाला रोज़ का प्लांट है और ये इसी में देखिए आप कितनी सारी कलियाँ निकली हुई हैं। इसके साथ साथ आप कश्मीरी गुलाब को मैं बहुत ज़्यादा रिकमेंड करूँगी कि आप इसको ज़रूर से ज़रूर, अगर आप एक रोज़ प्लांट लवर हैं और अगर आपने कश्मीरी गुलाब अभी तक नहीं लगाया फ्रेंड, तो आपका रोज़ garden जो है वो अधूरा, आप इसको ज़रूर से ज़रूर लगाइए। बंचेस में फ्लावरिंग करता है, थ्रू आउट द ईयर करता है। बहुत एक्सट्रीम जब ठंड पड़ती है तभी इसमें फ्लावरिंग नहीं होती, नहीं तो फ्रेंड्स पूरा साल गर्मियों में भी ये बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। आप देखिए कितने खूबसूरत से फ्लावर्स इसके लग रहे हैं। नेक्स्ट जो आप प्लांट देख रहे हो ये बेसिकली एक वाइन है, Cyprus vine. इसे भी आप ज़रूर लगाइए इस समय। अगर आपको कुछ वाइन्स की ऐसी तलाश है तो आप एक alamanda को लगा सकते हो और एक ये जो Cyprus vine है तो October में ये बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करेगी। और आप देखिए ये सीड्स के थ्रू बहुत आसानी से लग जाता है। अगर आपने इसको एक बार अपने garden में इंक्लूड कर दिया तो फ्रेंड्स ये कभी नहीं जाने वाली, क्योंकि इसके सीड्स जो होते हैं वो गिर गिर के दूसरे प्लांट्स में भी, जैसे आपको गमले में गिरे हुए दिखेंगे, कभी-कभी ग्राउंड में गिरे हुए दिखेंगे, तो वहीं से इसके बेबी प्लांट्स निकलना शुरू हो जाते हैं। नहीं तो आप खुद ही इसके सीड्स निकाल कर न्यू प्लांट्स बना सकते हो। तो इस प्लांट को भी आप ज़रूर इंक्लूड करिए। नेक्स्ट जो आप प्लांट देख रहे हो ये है pink trumpet vine का। बहुत ज़्यादा खूबसूरत एक flowering प्लांट होता है और बुशी होता है। इसका जो प्लांट होता है काफ़ी ज़्यादा बुशी होता है और उसमें जब इस तरीके से बंचेस में फ्लावरिंग होती है और पर्पल कलर जो कि यूजुअली कॉमन नहीं होता है, आपको इस तरीके से पिंकिश एंड पर्पल का जो कॉम्बिनेशन है वो बहुत लेवेंडर बेसिकली बहुत ज़्यादा खूबसूरत सा लगेगा। बहुत ब्यूटीफुल इसका जो कलर कॉम्बिनेशन है इसके फ्लावर्स का और इसकी लीव्स का बहुत ज़्यादा अमेजिंग सा लगता है। तो इस प्लांट को भी आप अभी October garden में ज़रूर लगाइए। इस समय इसमें फ्लावरिंग बहुत अच्छे से हो रही है। आप देख सकते हो कितनी सारी बर्ड्स है, फ्लावर्स से लदा हुआ है प्लांट। तो आप अभी के टाइम पे इसको लगा सकते हो। अगर आपको इसकी भी कटिंग कहीं से मिल जाती है तो आप इसे कटिंग के थ्रू लगा सकते हो। आपका पूरा जो garden होगा वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत सा लगेगा और ये भी एक पॉलिनेटर्स को अट्रैक्ट करने वाला प्लांट होता है, तो इसे आप ज़रूर लगाइए। जो भी आपको ऐसे ट्रम्पेट शेप के जो प्लांट्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा पॉलिनेटर्स को अट्रैक्ट करते हैं। आपको ऑरेंज जुबली Tacoma भी जो होता है वो भी अट्रैक्ट करता है, तो उसको भी आप ज़रूर लगाइए। इसके बाद नेक्स्ट जो आप प्लांट देख रहे हो ये है hibiscus. Hibiscus में भी पूरे साल ईयर अराउंड बहुत अच्छे से फ्लावरिंग होती है। October में भी आप देख सकते हो इस तरीके से फ्लावर्स खिल रहे हैं और देसी hibiscus की जो वैरायटी होती है ये आप ज़रूर से ज़रूर लगाइए। आप अगर आपको बहुत सारे फ्लावर्स एट अ टाइम चाहिए तो आप इस प्लांट को ज़रूर इंक्लूड करिए। इसमें आपको ऐसा वाइट कलर भी मिल जाएगा, आपने रेड और पिंक अभी देखा तो बहुत अच्छे अच्छे कलर्स में आपको ये मिल जाएगा। तो मिक्स एंड मैच करके अगर आप अपने garden में लगा के रखोगे तो आपके garden का जो पूरा एक खूबसूरती जो होगी वो एक तरीके से इन्हेंस हो जाएगी, बढ़ जाएगी इन प्लांट्स की वजह से, क्योंकि इस प्लांट में डेली ही फ्लावरिंग बहुत अच्छे से होती है। तो आप hibiscus को भी ज़रूर से ज़रूर इंक्लूड करिए, और स्पेशली देसी hibiscus, हाइब्रिड से ज़्यादा आप देसी पे फोकस्ड होइए तो आपके यहाँ जो फ्लावर्स की कमी को बिल्कुल महसूस नहीं कराएगा ये प्लांट। और इसके बाद नेक्स्ट जो आप प्लांट देख रहे हो ये बहुत ही ब्यूटीफुल सा table kamini का प्लांट है और ये इसके जो फ्लावर्स होते हैं वो तो देखने में खूबसूरत से तो लगते ही लगते हैं, इसके साथ साथ इसकी जो फ्लावर्स की जो खुशबू आती है वो बहुत ही ज़्यादा सूदिंग और कामिंग सी होती है। तो इस प्लांट को भी आप ज़रूर लगाइए। इसकी प्लांट वैरायटी भी आती है, मधु कामनी जो होता है वो भी आप ज़रूर लगाइए, वो भी बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। और अगर आपके पास स्पेस की कमी है तो इस प्लांट को आप ज़रूर से ज़रूर इंक्लूड करिए अपने garden में। इसके बाद नेक्स्ट जो आप प्लांट देख रहे हो ये है Arabian Jasmine का, जिसे मोगरा और बेला भी कहते हैं। इसे भी आप ज़रूर इंक्लूड करिए। October में ये बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। ये भी एक फ्रेगरेंट FloweraNG प्लांट है। तो फ्रेंड्स आप ज़रूरी नहीं है सिर्फ जो देखने में खूबसूरत से लगे, आप ऐसे FloweraNG प्लांट्स को भी ज़रूर अपने garden में जगह दीजिए जिनसे फ्रेगरेंस आती हो, तो आपकी garden का जो पूरा एनवायरनमेंट होगा वो बहुत ही ज़्यादा सूदिंग सा रहेगा, आपको मेंटल पीस मिलेगा अपने garden में। तो इन प्लांट्स को भी आप ज़रूर से ज़रूर लगाइए। अभी October में ये बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करेंगे तो इसे भी आप ज़रूर इंक्लूड करिएगा अपने garden में। इसके बाद नेक्स्ट जो आप प्लांट देख रहे हो ये है ऑरेंज जुबली Tacoma का, जो कि फ्रेंड ना सिर्फ इसकी लीव्स और फ्लावर्स में हर बार बोलती हूँ मुझे बहुत वाइब्रेंट इसके फ्लावर्स देखने में लगते हैं, इनकी लीव्स इतनी फ्रेश सी लगती है, तो बहुत ही ब्यूटीफुल एक एडिशन होगा अपने garden में अगर आप इसे इंक्लूड करोगे। और इसे भी आप कटिंग के थ्रू बहुत ही आसानी से प्रोपोगेट कर सकते हो। आपका पूरा जो October garden होगा वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत सा इस प्लांट की वजह से लगेगा। और एक ये पेरेनियल प्लांट होता है तो आपके घर में ये सालों साल बना रहेगा और लो मेंटेनेंस वाला प्लांट है, बहुत ज़्यादा केयर की रिक्वायरमेंट नहीं होती है और फ्लावरिंग जो होगी वो बहुत अच्छे से करेगा। तो इस प्लांट को भी ज़रूर इंक्लूड करिए। और जैसे कि मैंने आपको पहले बताया है ट्रम्पेट शेप के इसके फ्लावर्स होते हैं, तो ये पॉलिनेटर्स और हमिंग बर्ड्स और बीज को अट्रैक्ट करते हैं, तो आपके पूरे garden का जो माहौल होगा वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत सा देखने में लगेगा, तो इसको भी आप ज़रूर लगाइएगा। नेक्स्ट जो आप प्लांट देख रहे हो देसी गुलाब का। देसी गुलाब भी एक फ्रेगरेंट FloweraNG प्लांट होता है, बहुत ही सूदिंग सी इसकी फ्रेगरेंस होती है, तो इसे भी आप इंक्लूड करिए। October में ये बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। अब तो इनका सीज़न आ गया है तो आप इनको ज़रूर लगाइए। मेरे यहाँ तो बहुत ज़्यादा नंबर्स में इसमें फ्लावरिंग डेली ही होती है, तो इस प्लांट को आप ज़रूर से ज़रूर इंक्लूड करिए। पॉट में लगाइए, वहाँ पे भी खूबसूरत सा लगेगा। ग्राउंड में लगा दोगे तो बहुत सारे फ्लावर्स आपको एट ए टाइम देगा। तो इस प्लांट को मैं हाईली रिकमेंड करूँगी कि आप अपने garden में ज़रूर इंक्लूड करिए। इसके बाद नेक्स्ट जो आप प्लांट देख रहे हो ये है ixora का। फ्रेंड्स देखिए कितना खूबसूरत सा बंच आज मेरे इस प्लांट में खिला हुआ है, बहुत ब्यूटीफुल ये प्लांट देखने में लग रहा है। और जब जब इसने फ्लावरिंग करी है, जैसे आप नीचे देखिए स्पेंट हो रहे हैं, इसी के तुरंत बाद ही इसमें फिर से बर्ड्स आना शुरू हो जाती। तो ये जो मेरा प्लांट मैं जब से लेके आई हूँ हमेशा ही इसमें जो बर्ड्स वगैरह और फ्लावर्स वगैरह निकलते हैं। बस हार्श विंटर्स में ही इसमें फ्लावरिंग नहीं होती, नहीं तो फ्रेंड्स ये साल भर बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। और आप देखिए आपको इसमें कुछ अदर कलर्स भी मिल जाएंगे और वैरायटी भी मिल जाएगी। एक आपको इस तरीके की भी वैरायटी मिल जाएगी जो कि थोड़ी सी हाइट में जाती है और ट्री का थोड़ा सा लुक ले लेती है। अगर आप इसे ग्राउंड में लगाओगे तो पूरा ये एक ट्री का लुक ले लेगी। तो अगर आपके पास ग्राउंड में जगह है तो आप वहाँ पे भी लगा लो। देखिए इतने बड़े बड़े से बंच में इसमें फ्लावरिंग होती है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत आपका garden लगेगा। इस प्लांट को मैं भी को भी मैं हाईली रिकमेंड करूँगी अगर आपको बंचेस में फ्लावरिंग करने वाले प्लांट्स पसंद है। और इस तरीके के आपको कलर जो होते हैं वो बड़े वाइब्रेंट से ixora में देखने को मिलेंगे। तो इस प्लांट को आप ज़रूर से ज़रूर अपने garden, October garden में इंक्लूड करिए, आपको पूरा garden बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल सा लगेगा। और फ्रेंड ये जितने भी प्लांट्स मैं आपको दिखा रही हूँ सारे ही पेरेनियल प्लांट्स हैं, मतलब permanent flowering plants हैं। तो ऐसा नहीं कि आपने इसका इनका कोई एक ही सीज़न होगा, मतलब समर्स में ही फ्लावरिंग करेंगे या फिर विंटर्स में ही करेंगे। ये पूरे साल बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करते हैं, बस हार्श जब भी वेदर रहेगा तभी इनमें फ्लावरिंग नहीं होती है। इसके बाद नेक्स्ट जो आप प्लांट देख रहे हो ये है कनेर का। फ्रेंड्स कनेर में भी इस समय बहुत अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है और बहुत ज़्यादा हार्डी प्लांट होता है और इसमें भी आपको बंचेस में ही फ्लावरिंग देखने को मिलेगी। तो इस प्लांट को भी आप ज़रूर इंक्लूड करिए। ये प्लांट्स आपको बहुत आसानी से कहीं से भी रोड साइड आपको न, नर्सरीज पे भी मिल जाएगा, आपको पार्क्स वगैरह में मिल जाएगा। तो आप सिंपली इसकी एक कटिंग ला के लगा लीजिए, तो अभी भी आपकी जो प्लांट की कटिंग होगी वो लग जाएगी। नेक्स्ट जो आप प्लांट देख रहे हो ये है Jatropha का। Jatropha अभी फ्रेंड पूरा नवंबर तक बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करेगा। जब बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम धूप बिल्कुल नहीं निकलेगी तभी इसमें फ्लावरिंग जाकर रुकेगी, नहीं तो फ्रेंड्स ये अभी जब तक इसको सूदिंग एनवायरनमेंट मिलता रहेगा, धूप निकलती रहेगी, तब तक ये फ्लावरिंग बहुत अच्छे से करेगा। जब कोहरा पड़ने लगेगा, धूप बिल्कुल नहीं निकलेगी, तब इसकी पत्तियां भी शेड हो जाती हैं और फिर इसमें फ्लावरिंग वगैरह कुछ भी नहीं होती है, तभी इसका डोरमेंसी का पीरियड होता है। तो आप October में भी इसको ज़रूर लगाइए, बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है और इसमें भी बंचेज में फ्लावरिंग करने वाला एक ये प्लांट है, तो बहुत ज़्यादा देखने में गॉर्जियस सा लगता है। तो इस प्लांट को भी आप अपने garden में जगह ज़रूर दीजिएगा, आपको फ्लावर्स की कमी भी कमी जो होगी वो कभी भी महसूस नहीं होगी अपने garden में। बहुत ही ब्यूटीफुल ये भी प्लांट होता है। नेक्स्ट जो आप प्लांट देख रहे हो ये है Bougainvillea का। फ्रेंड्स Bougainvillea एक लॉट फ्लावरिंग बहुत अच्छे से कर चुका है। आप फिर से आप देख सकते हो न्यू न्यू जो फ्लावर्स हैं वो निकलना शुरू हो गए हैं। तो ये भी फ्रेंड्स अभी आपका नवंबर तक बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करेगा। इवन अर्ली जो दिसंबर है उसमें भी इसमें फ्लावरिंग बहुत अच्छे से होगी। ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये गर्मी में फ्लावरिंग करता है, ये सिर्फ मानसून में फ्लावरिंग अच्छे से करता है, ये अभी आपका अर्ली दिसंबर तक बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करेगा। बस इसमें भी जब हार्श विंटर्स हो जाएंगे, जब बिल्कुल धूप नहीं निकलेगी, तब इसमें फ्लावरिंग नहीं होगी। तो अभी के लिए आप अपने October garden में इस प्लांट को भी ज़रूर से ज़रूर इंक्लूड करिएगा। तो फ्रेंड्स I hope आप लोगों को मेरा ये आज का वीडियो पसंद आया होगा। और फ्रेंड्स comment section में ज़रूर बताइएगा कि आपको इन flowering plants में से कौन से प्लांट सबसे ज़्यादा पसंद आए। और अगर आप अभी जुड़े हो फ्रेंड्स मेरे इस चैनल पे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Hope you like the video. Thank you so much.